22 योजन है, 22 वर्षों से लगातार चलता रहा है, 22 योजन है सबके लिए यही प्रात्ना है, कि ये परव सबके लिए मंगल कारी होवे सबके घरों में बरकत देने वाला होवे, अन्न की बरकत, धन की बरकत, जन की बरकत सब के हाथों से शुब करम, मंगल करम होते रहें तो सब को मा का अशीरवाद मिले सब को मा भगवती की क्रिपा मिले सब जन में नाम राम, राम नाम का मा नाम का परचार हो, परसार हो यही हमारा उदेश्या है कि अपति शेवा सुसाइटी की तरफ से निमवाला चौक के पास हर वर्ष यहाँ पर यह गर्णपती पूजन का योजन करते हैं 22 वर्षों से लगातार चलता रहा है 22 वर्षों है मैं श्रीरामशडम परिवार की तरफ से इस सभी सब सुसाइटी के सभी मेंबरों को बधाई भी देता हूं भाई गुर्पीज जी ने बहुत मधर सुन्दर कीतन किया धन्यवाद सादूबाद के पातर है सब के लिए यही प्रार्थना है कि यह परव सब के लिए मंगल कारी होवे सब के घरों में बरकत देने वाला होवे अन की बरकत, धन की बरकत, जन की बरकत सब के हाथों से शुब करम मंगल करम होते रहें यही मैं सब के लिए प्रार्तना करता हूँ धन्यवाद जैश्री राम इन मा के चरनों में गनपती जी के चरनों में लगाई गई तो सब को मा का आशीरवाद मिले सब को मा भगवती की कृपा मिले सब जन में नाम राम नाम का मा नाम का परचार हो परसार हो यही हमारा उदेश्या है घर घर जाकर इन मा नाम के संकीरतन करने का तो यह उदेश्या म तो सबके चरनों में अंजुदीर जी, तो सबके चरनों में कोटी-कोटी परनाम, सबको मा की तरफ से बहुत-बहुत अशीरवाद, जितनी संगत आई है, सबको बहुत-बहुत अशीरवाद माभगवती की तरफ से माभगवती सबका कल्यान करे, सबको अपने पंथ पर चलने की ताकत बक्षिश करेँ जयमा, जयमा, जयमा। कि हमारे निम्चोंक में श्री गनपती सेवा सुसाइटी की ओर से 22 श्री गनेश महसब बड़ी ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। आया जा रहा है इसके संस्तापक हमारे रजेश शर्मा बोवी जी हमारे बीच में आज नहीं है ये सीड़ी उन्होंने ही लगाई थी और हम ये सीड़ी से बहुत दूर तक जाएंगे और इसी के साथ हम गनेजी का गुनगान डेली करते हैं रोज दस के दस दिन हम गनेजी की पूजा करते हैं इसी के साथ बहुत संगत यहां पर आती है गनेजी के दर्शन करने के लिए और अपनी मनुकामना पूरी करने के लिए यहां पर बहुत दूर दूर से संगत आती है